आज की जो सच्ची घटना मैं आपके सामने लेकर आई हूँ, इसमें एक छात्रा जो कि बीए की परीक्षा दे रही थी, बीए लास्ट ईयर की, जो शिकार बनती है एक प्रोफेसर का। ये एक बहुत ही वायरल वीडियो की सच्ची घटना है। घटना को पूरा जानने के लिए आपको मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। नमस्कार, मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर की सच्ची घटना और उसी के क्लास में पढ़ने वाली एक छात्रा जिसका नाम गुप्त रखा गया है, उसी की ये सच्ची घटना है। एक प्रोफेसर जिसका नाम होता है अजय कुमार यादव सागर, जो कि प्राचीन इतिहास संस्कृत के पुरातत्व विभाग के प्रोफेसर होते हैं, जो अपनी क्लासेस जब लेते हैं तो क्लासेस में स्टूडेंट आते हैं, लड़कियाँ आती हैं, लड़के आते हैं, सुंदर भी आते हैं और इंटेलिजेंट भी आते हैं, कमज़ोर बच्चे भी आते हैं, सभी तरह के बच्चे होते हैं। उनमें एक लड़की होती है जो कि बीए लास्ट ईयर की होती है, वो भी पढ़ती है। उस प्रोफेसर की नज़र उस लड़की पर पड़ जाती है। वो उस लड़की को अपना नंबर देता है, उस लड़की से अपना नंबर लेता है और वो लड़की तो सिर्फ इसी वजह से उसको अपना नंबर दे देती है क्योंकि वो एक अध्यापक था और अच्छे से पढ़ने के लिए, कोई डाउट क्लियर करने के लिए वो लड़की अपना नंबर उनको दे देती है। और वो शुरू में तो उस लड़की से प्रोफेसर साहब बहुत ही पढ़ाई के रिगार्डिंग बातें करते थे, लेकिन जैसे जैसे समय निकलता है अब वो दिन में कई कई बार उसको कॉल करने लगे थे और तो और रात के 10-11 बजे भी उसको कॉल करते और बहुत सारी चीज़ें बताते, यानी कि बात करने का समय ढूंढते रहते। लड़की समझ जाती है और परेशान हो जाती है और परेशान होकर वो उन सर का नंबर ब्लॉक लिस्ट कर देती है। अब वो सर को ये बात नहीं पचती है तो वो दूसरा नंबर लेते हैं, फिर उससे बात करना चाहते हैं। एक दो बार जब वो बात करती है तो उसे पता लग जाता है कि ये सर का नंबर है, वो उसे भी ब्लॉक कर देती है। ऐसे ही करके करीबन चार से पाँच नंबर्स को वो लड़की ब्लॉक करती है, लेकिन सिलसिला यूं ही चलता रहता है और वो प्रोफेसर जो है उसकी आंखों में वो लड़की खटकने लगी थी, क्योंकि रेगुलर बेसिस पर उस लड़की की क्लासेज होती थी और उन क्लासेस को लेने के लिए वो कॉलेज आती थी और प्रोफेसर भी डेली उसे देखता था। तभी प्रोफेसर एक दिन कहता है कि मुझे तुमसे बहुत इम्पोर्टेंट बात करनी है, बस एक बार बात कर लो, उसके बाद चाहे तो तुम बात मत करना। वो लड़की समझती है कि शायद हो सकता है सर को समझ आ गया, अब वो मुझसे बात करेंगे और फिर उसके बाद ऐसा कोई दिक्कत नहीं होगी। तभी वो प्रोफेसर कहता है कि यहाँ तो बातें नहीं होंगी, तुम उस पार्क में मेरे पास आ जाओ, वहाँ पर बैठकर हम बातें करते हैं। वो लड़की उस पार्क में चली जाती है, वहाँ पर बैठकर वो बात करते हैं। तभी वो दो मिनट ही बात करता है और कहता है कि यहाँ पर मेरे जानने वाले भी हैं, कॉलेज के बच्चे भी आते हैं तो मेरी बदनामी होगी, क्यों ना हम अपने कमरे पर बैठकर बात करते हैं। और वो लड़की उसके साथ उस कमरे पर चली जाती है। वहाँ पर जाकर वो उससे कहता है कि मैं कैंसर से पीड़ित हूँ, मैं कुछ दिनों का ही मेहमान हूँ और मैं तुमसे जब बात करता हूँ तो मुझे बहुत ही शांति मिलती है और मुझे तुमसे बात करनी है। वो लड़की समझती है कि सर तो अब थोड़े ही दिन के मेहमान हैं तो क्यों ना इनसे बात कर लूँ, इनको शांति मिलेगी। किसी परेशान व्यक्ति को अगर हमें, हमारी वजह से कोई रिलैक्सेशन मिलता है, उस शांति मिलती है तो कोई दिक्कत नहीं है। वो इसी बेस से उससे बात करती है और बात करने के बाद अब वो प्रोफेसर उसे बैड टच करने लगता है। जब बैड टच करता है तो वो लड़की उसे झटक कर दूर हो जाती है और कहती है, सर, ये गलत बात है, हम स्टूडेंट और छात्र हैं, ऐसा नहीं हो सकता। तभी वो एक धारदार हथियार निकालता और कहता है कि अगर तुमने मुझे टच नहीं करने दिया तो मैं इससे अपनी नस काट लूँगा। जब वो उस लड़की को इस चीज़ की धमकी देता है तो लड़की को डर लगने लगता है और वो चुप हो जाती है और फिर प्रोफेसर अपनी मनमानी करता है और अब उस लड़की को वो बार बार वहाँ पर बुलाने लगता है। एक दो बार ये लड़की ये चीज़ें देखती है, लेकिन उसके बाद फिर जाकर अपने कॉलेज में वो प्रोफेसर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराती है, लेकिन उसकी शिकायत को सुनने वाला वहाँ पर कोई भी नहीं था। कोई भी उस लड़की का विश्वास नहीं करता है। लड़की बहुत परेशान हो जाती है। परेशान होकर अब वो सोशल मीडिया का सहारा लेती है। सोशल मीडिया पर वो एक वीडियो अपलोड करती है और जैसे ही वो वीडियो अपलोड होता है तो वो तुरंत वायरल हो जाता है। वायरल होने के बाद अब उस प्रोफेसर के खिलाफ ऑफिस का, जो कॉलेज का स्टाफ था वो भी एक्शन लेता है, साथ ही साथ पुलिस ऑफिसर भी एक्शन लेते हैं और प्रोफेसर को अरेस्ट कर लिया जाता है। साथ ही साथ उस लड़की से भी पूछताछ की जाती है तो लड़की की भी बातों को जो उसके बयान थे उनको दर्ज किया गया और प्रोफेसर के खिलाफ जो भी इस लड़की ने सबूत दिए उन सभी की बारीकी से जांच हो रही है। अब उसको सज़ा मिलेगी नहीं मिलेगी ये डिपेंड करता है वहाँ के स्टाफ पर, लड़की के दिए हुए सबूतों पर, कितने ठोस हैं, क्या है क्या नहीं, ये तो पुलिस अपनी जांच में बता ही देगी। लेकिन इस कहानी को लाने का मेरा सिर्फ एक ही उद्देश्य था, क्योंकि स्टूडेंट जो वर्ग है हमारा उसमें लड़कियां भी पढ़ती हैं, लड़के भी पढ़ते हैं और बहुत से ऐसे टीचर्स होते हैं जो बच्चियों का गलत फ़ायदा उठाते हैं, बच्चियों का शोषण करते हैं। तो इस कहानी के माध्यम से मैं उन सभी बच्चियों से ये कहना चाहूँगी, चाहे आपके सामने कोई भी कंडीशन आ जाए, अपने आप को इतना स्ट्रांग रखें और किसी भी बात को लिमिट के क्रॉस ना होने दें।
और अपने आप को सेफ रखें। आपको यहाँ पर उस लड़की को जब पहली बार उस प्रोफेसर ने पार्क में बुलाया तो उस लड़की को नहीं जाना चाहिए था। दूसरी बार जब उसे कमरे पर लेकर गया तो भी नहीं जाना चाहिए था। तीसरी बार जब वो अपने आप को ख़त्म करने की बात कह रहा था तो उसे वहाँ से चले जाना चाहिए था, तुरंत पुलिस को कॉल करनी चाहिए थी। लेकिन कहते हैं क्योंकि वो एक बीए फाइनल की स्टूडेंट थी, उस लेवल तक वो मैच्योर नहीं हो पाई थी, डर गई थी, तो बहुत सारी चीज़ें उसके सामने आ चुकी थी। तो ऐसा इस लड़की के साथ हुआ, ऐसा किसी लड़की के साथ ना हो, इसीलिए मैं इस घटना को आपके सामने लेकर आई हूँ। मेरा इस कहानी को लाकर किसी का दिल दुखाने का कोई भी मतलब नहीं था, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सभी टीचर ख़राब होते हैं, क्योंकि टीचर को भगवान से दूसरा दर्जा दिया गया है। सभी टीचर ऐसे नहीं होते, लेकिन अब बहुत सारे मामले हमारे सामने ऐसे आ रहे हैं, इसीलिए हमने इस कहानी को आपके सामने रखना ज़रूरी समझा। वीडियो अगर ज़रा भी अच्छा लगा है तो इसको एक शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है आपके शेयर से किसी लड़की के सामने ऐसी प्रॉब्लम में वो फंसी हो तो इसको सुनकर उसे थोड़ी सी हिम्मत मिले और वो अपने आप के लिए लड़ सके, खड़ी हो सके। बहुत जल्द फिर से आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।